आज की रेसिपी बहुत आसान है, बहुत टेस्टी भी है। आज हम बनाने वाले हैं पनीर भुर्जी। वेजिटेरियंस के लिए परफेक्ट रेसिपी है, चाहे बिगनर हो चाहे बैचलर, इसे हर कोई बना सके, इतनी आसान है। मुझे उम्मीद है आप इस वीडियो को एंड तक देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
Hi friends, welcome back to my channel sony's kitchen. आज की इस रेसिपी को देखने के बाद अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन ज़रूर क्लिक करें। चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले मैंने यहाँ पर देखिए एक कढ़ाई में दो लीटर दूध को गर्म होने के लिए रख दिया है, फ्लेम को ऑन कर दिया है। मैं यहाँ पर फुल फैट मिल्क ले रही हूँ और आपको भी सजेस्ट करूँगी फुल फैट मिल्क ले, जिससे कि paneer bhurji टेस्टी बनेगी। अब आप सोच रहे होंगे paneer bhurji बनानी है, हम मार्केट से पनीर लाएंगे और भुर्जी बना देंगे, इतना तामझाम हम क्यों करें। लेकिन बताना चाहूँगी कभी-कभी मार्केट में पनीर जो मिलती है वो बासी होती है, कभी-कभी पनीर खट्टा भी निकलता है, जिसकी वजह से आपकी paneer bhurji इतनी टेस्टी नहीं बनेगी। आप अगर इस तरीके से छेना निकाल करके paneer bhurji बनाएंगे तो यकीन नहीं मानेंगे, इतनी टेस्टी बनती है ना ये, आप बार-बार बनाना चाहेंगे। तो अब देखिए दूध में उबाल आ चुकी है। मैंने साइड में एक बोल आपको दिखाया, उसमें दो बड़े चम्मच विनेगर में दो बड़े चम्मच मैंने पानी मिला कर लिया है। आप विनेगर के जगह नींबू का रस ले सकते हैं, पनीर का पानी ले सकते हैं। अगर पहले से आपने कभी पनीर बनाई हो, पानी रखा हो एक दो दिन पहले की, तो आप वो यूज़ कर सकते हैं। अब इसे फाड़ने के लिए हम पहले उबाल आने के बाद फ्लेम को बंद करेंगे, हल्का सा इसकी जो वाफ है वो निकल जाए, फिर धीरे-धीरे करके हम ये मिक्सचर डालेंगे। तब तक डालेंगे जब तक दूध हमारा फट ना जाए। ये आप सबको पता होगा छेना कैसे, मतलब दूध को फाड़ कर छेना कैसे अलग करते हैं। तो बस वही प्रोसेस मैं यहाँ पे कर रही हूँ। आप देख सकते हैं दूध अभी तक पूरी तरीके से नहीं फटी है, बट अभी और मिश्रण डालने की ज़रूरत नहीं है। आप देख सकते हैं बड़े-बड़े छेने पीसेस दिख रहे हैं, यानी कि ये फटना शुरू हो गया है। अभी बस हिलाते रहेंगे, जैसे जैसे ये, अ, विनेगर का पानी इसमें अच्छे से मिक्स होगा ये पूरी तरीके से फट जाएगी। तो आप देख सकते हैं छेना बिल्कुल अलग हो गया है। तो अभी मैं विनेगर वाला मिश्रण नहीं डाल रही हूँ। अब इसे हम छान लेंगे। तो ऑलरेडी मैंने एक बर्तन नीचे रखा है, एक छलनी, ऊपर एक मसलिन क्लॉथ लिया है। काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में छेना निकला है जो कि छलनी में, छलनी के बाहर आ रही है। कोई नहीं, अब इसमें से जो वे निकलता है ये ना बहुत ही अच्छी प्रोटीन होती है। ये हमारा नेचुरल प्रोटीन है। इसे आप ग्रेवीज में, आटा गूंदने के लिए, सूप बनाने के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो इसे मैं साइड में रखती हूँ। अब ये जो छेना है इसमें हम थोड़ा सा रूम टेम्परेचर वाला पानी डालेंगे। कोई भी पानी डाले, पानी डाल करके इसकी खटास को हमें निकालनी है। जो हमने विनेगर इसमें डाला है या फिर आप नींबू का रस लेते हैं तो उसकी जो खटास है वो निकल जानी चाहिए, इसीलिए हम पानी डालकर इसे धो लेंगे। फिर या तो आप इसे पोटली जैसा बांध करके इस छलनी के ऊपर ही थोड़ी देर रख दे, लाइक दस पंद्रह मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दे, या फिर इसे इस तरीके से हल्का सा दबाते हुए इसका पानी निकाल लें। क्योंकि अभी ये बहुत गर्म है तो मैं कोशिश करूँगी हल्का से इसे दबा करके इसे पानी निकालने की।
जैसे पनीर बनाने के लिए आपको बहुत देर तक इसके ऊपर एक भारी बर्तन या कुछ रख कर छोड़ना पड़ता है, वो प्रोसेस आपको करने की ज़रूरत नहीं है। और मैं सजेस्ट करूँगी ये जो छेना है इसमें से पूरा आप पानी इसका निचोड़ करके ना निकाले, हल्का सा इसको you know मॉइस्चर इसमें रहने दे, जिससे कि आपकी भुर्जी बहुत ही टेस्टी बनेगी, बहुत ही जूसी वाली भुर्जी बनेगी। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने दस मिनट इसको छोड़ दिया था और इस कटोरी में जो भी पानी टपका था, जो निकला था, उसे मैंने फेंक दिया है। अब इस छेना को हम इस बोल में निकाल लेंगे। छेना जब आप ताज़ा बना करके भुर्जी बनाते हैं ना, भुर्जी बहुत ही टेस्टी बनती है। आप देख सकते हैं ये छेना, इसकी टेक्सचर देखिए कितनी सुंदर है। तो इसकी बनी हुई रेसिपी टेस्टी तो बननी ही है। तो चलिए इसे आप ऐसे ही रख देते हैं। तब तक मैंने प्याज, टमाटर, अदरक, लहसुन सारे काट कर रखे हैं। तो अब एक चम्मच में तेल और दो चम्मच बटर ले रही हूँ। आप चाहे तो घी से बना सकते हैं, पूरा बटर ले सकते हैं। अब एक छोटी चम्मच हम इसमें जीरा डालेंगे। जैसे ही जीरा चटकने लगे हम इसमें अदरक और लहसुन डाल देंगे। मैंने एक बड़ा चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन और एक बड़ा चम्मच बारीक कटा हुआ अदरक ले रही हूँ। अब इसके साथ तीन से चार हरी मिर्च मैं काट कर ले रही हूँ। अगर आपको थोड़ी सी स्पाइसी पसंद हो तो इस समय हरी मिर्च डालें। आप अगर स्पाइसी कम पसंद करते हैं तो प्याज भुनने के बाद आप हरी मिर्च डालें तो उससे कैसा ये तीखा थोड़ा सा कम होगा। मुझे थोड़ी सी स्पाइसी पसंद है, इसीलिए मैंने अभी से हरी मिर्च डाल दिया। अब अदरक, लहसुन, हरी मिर्च जब थोड़ा सा भुन जाए हम इसमें प्याज डालेंगे। और अब सभी को पता है कोई भी भुर्जी बनाते हैं तो प्याज को हमें ब्राउन नहीं करना है, बस ये थोड़ी सी स्वेटी हो जाए, यानी कि हल्का सा ट्रांसलूट हो जाए, पिंक सा कलर हो जाए इसका। फ्लेम को मीडियम पे रखें और चलाते हुए भून लें। तो यहाँ पर देख सकते हैं प्याज भून चुका है। तो अब हम इसमें टमाटर डालेंगे। मैंने दो मीडियम साइज़ के टमाटर को बारीक काट कर रखा है। टमाटर को हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकानी है, स्मैश नहीं करना है, टमाटर अपने शेप में ही रहे, बस ये भून जाए, इसीलिए मैं इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पे पका रही हूँ। अब हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और जो भी पाउडर मसाले इसमें जाएगी अभी से हम ऐड करेंगे। तो चाहे तो फ्लेम को थोड़ी देर के लिए लो पे कर दे, ताकि जब भी आप पाउडर मसाले डाल रहे हो प्याज और टमाटर जले ना। आधी छोटी चम्मच मैं इसमें हल्दी पाउडर डाल रही हूँ। तीन चौथाई छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। ध्यान रहे हमने हरी मिर्च ऑलरेडी डाला है। एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर डाल देंगे और अच्छे से मिला लेंगे। अभी हम लगभग दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे मसालों के साथ प्याज और टमाटर को भून लेंगे।
यहाँ पर आप देखिए प्याज टमाटर अच्छे से भून चुके हैं मसालों के साथ। तो इस समय मैं डाल रही हूँ एक छोटी चम्मच मैगी मसाला। मैं जब भी paneer bhurji बनाती हूँ इसमें मैगी मसाला डालती हूँ, इससे बहुत ही अच्छी टेस्ट आती है। चाहे तो आप गरम मसाला ले सकते हैं, गरम मसाला पाउडर लेते हैं तो आधी छोटी चम्मच काफ़ी होगा। अब हमारा छेना जो हमने ऑलरेडी रेडी करके रखा था ये डालेंगे। छेना को आप चम्मच से ही हल्का सा ऐसे दबा दबा करके तोड़ ले। जैसे ये गर्म हो जाएगी ना, ये नरम पड़ जाएगी तो बहुत ही ईजीली टूट जाएगी। अब इसे अच्छे से मसालों के साथ हम मिक्स कर लेंगे। जब तक आप ये छेना को ब्रेक कर रहे हो यानी कि तोड़ रहे हो तब तक चाहे तो फ्लेम को लो पे कर दें। और ध्यान रहे छेना को हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकानी है, नहीं तो ये हार्ड हो जाएगी। आप सभी को पता है पनीर को ज़्यादा पकाने से हार्ड हो जाती है, तो इसको ज़्यादा पका करके इसकी जो ऑयल है उसे अगर आप बाहर निकाल देंगे तो ये हार्ड सी हो जाएगी। इसीलिए इसमें मॉइस्चर बना रहने दें। जस्ट दो मिनट के लिए मसालों के साथ मिक्स करते हुए इसे पका लें। और अभी मैं इसमें डालूंगी एक छोटी चम्मच कसूरी मेथी। मैंने कसूरी मेथी को भून कर लिया है। इस तरीके से हथेलियों के बीच में रख के क्रश करते हुए डाल देंगे। और इसी के साथ मेरी फेवरेट धनिया पत्ता, एक मुट्ठी भर का धनिया पत्ता डालेंगे और अच्छे से मिला लेंगे। एकदम बढ़िया दिख रही है। और अगर आप कोई नॉन वेजिटेरियन को ये खिलाओगे, देखकर वो पहले बताएगा ये अंडा भुर्जी है, लेकिन ये paneer bhurji है और बहुत ही टेस्टी बनता है। वाह, व्हाट ए ब्यूटी, कितने सुंदर लग रही है ना। चलिए इसे सर्व करते हैं। तो आप ये paneer bhurji को पाव के साथ या रोटी के साथ खा सकते हैं। अगर आप डाइट पर है, थोड़ी सी तेल और बटर कम करें, नाइट में इसकी एक बोल लेकर के आपके डिनर को कंप्लीट कर सकते हैं। तो उम्मीद है आपको रेसिपी पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर करें। चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करें। फिर मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ। Bye bye and take care. Thanks for watching.